तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी अपडेट आई है, जैसे कि what if, Avatar three, kung fu panda four और यहाँ पर दोस्तों कल की डेट में what if का एक कमाल का टीज़र भी आया है, जहाँ पे हम लोग को बहुत कुछ देखने को मिला है और यहाँ पे ये शुरुआत कर दिया है अपने प्रमोशन की। इसके बाद मार्वल स्टूडियोज़ बहुत जल्दी एको का प्रमोशन करेगा, उसके बाद डेडपूल थ्री का। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे what if में कैसे लोकी का हिंट मिला और कुछ क्लिप्स में हिडन डिटेल्स के बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो इसलिए दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए यहाँ पे what if में क्या हम लोग को वाकई में मल्टीवर्स ट्री के अलावा वो गॉड लोकी देखने को मिलेगा कि नहीं। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल बनाए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं kung fu panda फोर की, जहाँ पे एक ऐसा विलन आ गया है जो कि ना सिर्फ शेप शिफ्ट कर सकता है बल्कि अपोनेंट की ताकत को भी ऑब्जर्व कर सकता है। और ये कोई और नहीं बल्कि इस विलन का नाम है कमीलियन। और यहाँ पे दोस्तों किसी तरह इसने टाई लंग को जगा दिया है जो कि 16 साल पहले चला गया था और ये डेथ रिल्म से वापस आ गया, जिसकी वजह से दोस्तों इसने टाई लंग का ना सिर्फ मुंह चेहरा सब कुछ कॉपी किया बल्कि शायद उसकी पावर्स भी ले ली है, जिसकी वजह से टाई लंग आ तो गया लेकिन वो काफ़ी कमज़ोर हो गया है। और ये जो विलन है ये एक टाइम पे kung fu panda का भी रूप लेके हो सकता है उसकी भी पावर्स को कॉपी कर ले, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा। इन सब के बाद दोस्तों बात कर लेते हैं what if season 2 के बारे में। यहाँ पे वॉचर ने फाइनली लोकी का मल्टीवर्सल ट्री दिखा दिया है और उसने पहले क्लियर कर दिया कि वो one of the favourite stories है उसकी। और यहाँ पे दोस्तों what if पे अब वॉचर लोकी के थ्रू भी कहानी दिखाने की कोशिश करेगा, यानी पहले एक सीक्रेट टाइमलाइन थी, अब मल्टीपल टाइमलाइन है, इसलिए स्टोरीज भी इन्फिनिट हो गई है, जिसकी वजह से दोस्तों कहानी एक से बढ़कर एक दिखाई देगी। अब यहाँ पर दोस्तों what if के एक सीन में अगर आप लोग नोटिस करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कैप्टन कार्टर और कैप्टन स्टीव रॉजर्स को एक साथ। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो ये वही स्टीव रॉजर्स है जो कि हम लोग को एक टाइम पे एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में देखने को मिले थे। और यहाँ पे हो सकता है ये वो समय हो जब कैप्टन कार्टर और कैप्टन स्टीव रॉजर्स एक साथ उस समय थैनोस से भिड़ेंगे, जो कि देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है, what if के हम लोग को इतने सारे टीज़र देखने को मिल रहे हैं, आगे भी एपिसोड देखने को मिलेंगे, लेकिन आपने क्या एक बात नोटिस की, इन सभी टीज़र्स में हम लोग को कैंग के कोई भी वेरिएंट्स की झलक नहीं दिखाई दी, जो कि काफ़ी हैरान करने वाली है। हालांकि अभी जॉनथन मेजर्स का केस चल रहा है, हर बार एक केस नया मोड़ ले रहा है, लेकिन यहाँ पे कैंग के वेरिएंट्स ना होना पूरे मल्टीवर्स में एक सवाल खड़ा करता है, क्या मार्वल स्टूडियो सही में कैंग को हटाने वाला है या सिर्फ what if के लिए ऐसा। अगली फोटो हम लोग देख सकते हैं हैमर की, जिसके पास हल्क बस्टर आ गया है। और भाई इसके पास हल्क बस्टर आया कैसे, ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि स्टार्क की कॉपी करता था लेकिन कॉपी करते हुए क्या इतना परफेक्ट हो गया कि इसने अपने लिए खुद का ही हल्क बस्टर डिज़ाइन कर लिया। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं Avatar 3 के बारे में। अब जैसे कि वे ऑफ वाटर इतने टाइम बाद आई थी तो फैंस को ये लगने लगा था कि Avatar 3 भी क्या इतना टाइम लेगी। उस पर यहाँ पे मेकर्स ने हिंट करते हुए बताया है कि Avatar 3, Avatar 4 ये सब पैरेलल में चल रही है, यानी कि एक साथ फिल्माई जा रही है। और यहाँ तक कि Avatar 4 में हम लोग को एक बढ़िया टाइम जंप भी देखने को मिलेगा। लेकिन बात करें Avatar 3 की तो उसमें इतना डिले इसलिए हो रहा है क्योंकि वो लोग एलियन की एक नई स्पीशीज़ पे काम कर रहे हैं जो कि देखने में बिल्कुल अलग होगी और उनका एलिमेंट फायर होगा और कलर के हिसाब से वो रेड एंड ब्लैक कलर के हो सकते हैं। और यहाँ पे वो सीजीआई या ग्राफिक्स में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं, इसलिए इसमें थोड़ा सा समय लग सकता है। अब देखते हैं जब वो फर्स्ट लुक आएगा तो देखने में ऑडियंस को कितना पसंद आएगा।